जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 4.1 का क्वेश्चन नंबर वन। इसमें हमें क्वेश्चन दिया गया है कि नोटबुक की कीमत पेन की कीमत से डबल है, इस विधान को द्विचल सुरेख समीकरण में बताइए। ठीक है, तो शुरू करते हैं। तो शुरू करेंगे हम, तो हम मान लेंगे कि माना नोटबुक की कीमत है एक्स रुपये, ओके, और पेन की कीमत को हम मान लेंगे वाई रुपये। अब क्वेश्चन में बोला गया है कि नोटबुक की कीमत पेन से डबल है, ओके। तो नोटबुक की कीमत क्या मानी है हमने, एक्स, और पेन की कीमत मानी है हमने वाई, ठीक है। तो इस तरह से हमारा समीकरण बनेगा एक्स बराबर टू वाई, क्योंकि नोटबुक की कीमत पेन से डबल है, तो नोटबुक की कीमत क्या है, एक्स, जो हमने मानी है। तो नोटबुक की कीमत पेन से डबल है और पेन की मानी है वाई, नोटबुक की मानी है एक्स और पेन की मानी है वाई, तो नोटबुक की कीमत पेन से डबल है, ओके। नोटबुक की कीमत पेन से दुगनी है, तो ये हमारा समीकरण बन गया। अब हम इसे इस तरह से समीकरण बना देंगे, एस को यहीं छोड़ देंगे, प्लस ये यहाँ प्लस टू वाई है, इसको इस तरफ लेके आएंगे तो ये बन जाएगा माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो। इस तरह से यहाँ क्वेश्चन ख़त्म होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत।